Subscribe करें Gadgets TLK को और BELL icon दबा के लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखें।
Guys, welcome back to another video. Guys, आपने मेरी पुरानी वीडियो तो देखा ही होगा, मैंने उसमें बताया था कि आप सिंगल लिस्टिंग कैसे करते हैं, बट जब मैं कर रहा था तो कुछ Meesho में ऐसा आया कि वो लिस्टिंग नहीं हो रहा था, तो मैं आज वही कंटिन्यू करने वाला हूँ। मैं आपको बताने वाला हूँ कि Meesho पर सिंगल लिस्टिंग कैसे करेंगे बहुत ही ईजी स्टेप में। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलते हैं हम अपनी वीडियो के पास। तो गाइज हमें क्या करना है, सबसे पहले हम अपने एक क्रोम ओपन कर लेते हैं। तो मैं पहले से ही ओपन करा हुआ और मैंने अकाउंट भी ओपन करके रखा हुआ है। तो आपको कुछ नहीं करना, अगर आपको नहीं आता कि अकाउंट कैसे ओपन करें, पुराने वीडियो जाके देखिए, आई के बटन में दिया गया है, आप उसको कैसे ओपन कर सकते हैं अपना सप्लायर अकाउंट Meesho का। तो हमें क्या करना है, हमें इसमें लिस्टिंग करनी है। सिंगल लिस्टिंग कैसे करेंगे, तो सबसे पहले आप इस डैशबोर्ड पर आ जाएंगे। इस तरीके से आपको डैशबोर्ड दिखेगा। तो यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे देखिए एक आ रहा है ऑप्शन अपलोड कैटलॉग्स, तो यहाँ से भी आप जा सकते हो, साइड में भी देख सकते हो, यहाँ पे भी जा सकते हो आप। तो हम अपलोड कैटलॉग्स पे जाएंगे। यहाँ पे एक और दूसरा दूसरा पैनल खुल के आएगा। यहाँ पे भी आपको दिखा रहा है कि दो ऑप्शन और दिखा रहा है, add catalogue in bulk, add single catalogue. तो अभी तो हमें सिंगल करना है, नेक्स्ट वीडियो में आप मैं मैं आपको बताऊंगा कि बल्क में कैसे आप कर सकते हो। तो ऐड सिंगल पे हम क्लिक करेंगे। सिंगल पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो भी आपकी कैटेगरी होगी, कैटेगरी इन द सेंस जो भी आप प्रोडक्ट बेच रहे हो वहाँ पे ये मेंशन करना है कि वो किस में आता है। जैसे कि मैन फैशन में आप चेक करेंगे तो यहाँ पे वेस्टर्न वेयर आ रहा है, फुटवेयर आ रहा है, एसेसरीज आ रहा है। इस तरीके से जैसा मैं किचन एसेसरीज में डील करता हूँ। तो मैं क्या करूँगा, मैं एक एक्सेल बना के रखा हुआ था यहाँ पर देखिए, जैसे कि ये मैंने एक्सेल बना के रखा हुआ है। तो मैं यहाँ पे कर रहा हूँ ग्लास क्लीनर वाइपर को यहाँ से मैं कॉपी कर लेता हूँ, वाइपर मैं सेल कर रहा हूँ यहाँ पर। यहाँ पे करेंगे तो यहाँ पे देखिए थ्री डी ग्लास, ठीक है, नहीं ये भी नहीं आएगा, वाटर जूसर ये भी नहीं आएगा। अगर आपको इसमें नहीं मिलता तो आप यहाँ पे रिकमेंड कैटलॉग कर सकते हो, यहाँ पे डायरेक्टली दूसरा पेज आ जाएगा। तो मेरे को तो यहाँ पे मिल गया wiper in kitchen and wiper in house and kitchen पे यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे कह रहा है कि यहाँ पे ऐड प्रोडक्ट इमेज, यहाँ पे ऐड प्रोडक्ट इमेज कर देंगे। तो मेरे पास इमेज ऑलरेडी है तो मैं उसको।
ठीक है, यहाँ से मैं ये वाला फर्स्ट अपलोड कर देता हूँ। यहाँ पे आप इसको वेरिएशन में भी डाल सकते हो, जैसे कि वेरिएशन का मतलब होता है कि एक चीज के कलर है या उसका साइज है, यहाँ पे आपको जैसे कि मेंशन किया हुआ है, ठीक है, उसका कलर है और उसका साइज है, कुछ भी डिफरेंस है तो आप यहाँ पे दूसरा भी प्रोडक्ट ऐड कर सकते हो। तो मेरे पास तो इसका सिंगल ही मतलब कि कलर है, बट मैं इसको कॉम्बो में बेच रहा हूँ, तो मैं इसको एक ही करूँगा, कंटिन्यू पे क्लिक करूँगा। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे ये कुछ आपको अंडरस्टैंडिंग के लिए बोल रहा है, ये आप आगे इसको रीड भी कर सकते हो, अदरवाइज इसको ओके अंडरस्टैंड कर सकते हो। तो हम क्या करेंगे अब, यहाँ पे Meesho प्राइस, Meesho प्राइस क्या होता है, सेलिंग प्राइस होता है जो आपको सेल करना, कितने पर इसको सेल करना हो। तो मैं इसको वन टू फिफ्टी पे करूँगा। एंड सेकंड आ रहा है यहाँ पे wrong and defective return price. अगर आपको Meesho की तरफ से प्रोडक्ट गलत आता है या मिसिंग आता है तो आप उसका क्लेम ले सकते हो। वो क्लेम कैसे लेंगे, मैं आपको ऐसे ही वीडियो बना के बता दूंगा कि आप उसको क्लेम कैसे रख सकते हो, ठीक है, और क्या उसके अंदर आप पुट कर सकते हो। तो एमआरपी इसकी है 499, ठीक है, जीएसटी जाएगा। जीएसटी आपको मैं बता देता हूँ कि कैसे आप इसको देख सकते हो जीएसटी को। सिंपली क्या करना है आपको, एक नया टैब ओपन करना, जो भी आपका वाइपर है, H S N code, glass wiper, H S N code, ठीक है। मैंने ये किया तो यहाँ पे देखिए अदर का लिया आ गया। यहाँ पे यहाँ से आप उसको एच एस एन कोड यहाँ से मिल जाएगा एंड जी एस टी जैसे आप इसको सर्च करेंगे आपको जी एस टी भी मिल जाएगा। तो मेरा इस पर लगता है बारह परसेंट, तो मैं इसको बारह परसेंट करूँगा। एंड एच एस एन कोड जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे आपको देगा nine six zero three nine zero, ठीक है, ये रहा मेरा H S N code. Net weight इसका पॉइंट वन फाइव, मतलब कि ये डेढ़ सौ ग्राम का है, ठीक है, मैंने इसको डेढ़ सौ ग्राम कर दिया। स्टाइल कोड आप कुछ भी रख सकते हो, तो ये वाइपर है तो मैं इस पर वाइपर डालता हूँ। गाइस अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जाके सब्सक्राइब कर लीजिए एंड BEL icon को प्रेस कीजिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशन ऐसी मिलती रहे। तो यहाँ पे मैं ब्रांड नेम डालता हूँ टाइटल के अंदर एंड सेकेंडरी मैंने यहाँ पे एक एक्सेल शीट बना के रखा हुआ है, तो जो प्रोडक्ट मुझे अपलोड करना है आप भी इस तरीके से कर सकते हो। मैंने कह दिया साइज इसका कुछ नहीं है तो फ्री साइज आएगा यहाँ पर। एंड इन्वेंट्री कितनी देना चाहते हो, मैं दस दे रहा हूँ यहाँ पर। एस के यू मैं यहाँ पे डाल सकता हूँ वाइपर अंडरस्कोर कॉम्बो थ्री, ठीक है। तो मैंने ये कर दिया यहाँ पर। एंड कलर यहाँ पे मल्टी कलर डालूंगा क्योंकि ये मैं मल्टी कलर यहाँ पे सेल कर रहा हूँ।
एंड मटेरियल इसका है, मटेरियल मैं अदर कर देता हूँ, वैसे तो ये प्लास्टिक का है। तो पैक ऑफ मैं यहाँ थ्री दे रहा था, नेट पैक ऑफ थर्टीन आ रहा है यहाँ पर, पैक ऑफ टू आ गया, ओके पैक ऑफ थ्री आ गया यहाँ पर। यहाँ पे पैकेजिंग, यहाँ पे हाइट लेंथ ब्रीथ देना है आपको, तो इसका हाइट लेंथ ब्रीथ है इसका 1.5, हाइट है इसकी, इसका है फोर, टू आ गया यहाँ पे नीचे। इस तरीके से आपको यहाँ पे स्क्रॉल करके आपको जो भी आपके इसमें मेंशन होगा ना उस वही आपको इसमें डालना है। तो मैंने यहाँ पे फोर दे दिया। लेंथ इसका देखिए वन पॉइंट फाइव, ये भी ठीक है, ठीक है। यूनिट सेंटीमीटर में था, वेट वन जीरो पॉइंट वन डाला था, वो सौ ग्राम हो गया ये, ठीक है। एंड पैकेजिंग भी, पैकेजिंग आपको यहाँ पे देना, पैकेजिंग में कितना आ, आ जाएगा ये, यानी कि पैकेजिंग डायमेंशन आपको प्रोवाइड करना है। तो ये पैकेजिंग में मेरा आता है टू पॉइंट फाइव, हाइट आती है थ्री पॉइंट फाइव आएगा हाइट, फोर आ गया, ठीक है, फोर पॉइंट फाइव आएगा, फोर, ओके मैंने यहाँ फाइव कर दिया, ठीक है। लेंथ भी टू पॉइंट फाइव आएगा, टू पॉइंट फाइव, वेट ग्राम में आएगा। अब आ जाएगा ये 200 ग्राम का हो जाएगा क्योंकि उसका बॉक्स बनता है। Floor wiper, glass wiper, kitchen wiper या फिर क्या, यहाँ पे आप जो भी आप डाल सकते हो। मैं किचन वाइपर डाल रहा हूँ क्योंकि ये किचन वाइपर है। यहाँ पे इंडिया सेलेक्ट कर लिया। मैन्युफैक्चर यहाँ पे आप डाल सकते हो, मैन्युफैक्चर जो भी इसको मैन्युफैक्चर किया हुआ है आप यहाँ पे वो मेंशन कर देते हो, कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पे मैन्युफैक्चर का मैंने अपना ही वो डाल दिया, पैक, पैक कर डिटेल्स भी मैंने डाल दिया। यहाँ पे ब्रांड नेम एंड डिस्क्रिप्शन, अगर आपका ब्रांड रजिस्टर है तो यहाँ पे आप डाल सकते हो, अदरवाइज ये ऑप्शनल है, ये ज़रूरी नहीं है, डाल सकते हो या नहीं, ठीक है। यहाँ पे मैं डाल रहा हूँ, यहाँ पे डिस्क्रिप्शन आ रहा है यहाँ पर, तो मैंने यहाँ पे डिस्क्रिप्शन डाल दिया है, यहाँ पे मैंने डिस्क्रिप्शन डाल दिया। एक बार आप ऊपर एक बार चेक कर लीजिएगा कि सही है या गलत है। तो मैंने यहाँ पे एक इमेज दिया था, तो मैं यहाँ पे और इमेज दे दूंगा। तो सेकंड इमेज मेरा आएगा ये वाला, एंड थर्ड इमेज मैं दूंगा ये वाला, एंड फोर्थ इमेज, चार इमेज आप इसमें डाल सकते हो। तो फोर्थ इमेज मैंने ये दे दिया एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर दिया। तो ये जैसे कि यहाँ पे हो चुका है। अब क्या करना है, सबमिट कैटलॉग पे क्लिक करेंगे तो ये लिस्टिंग हो जाएगा। तो मैं यहाँ पे सबमिट कैटलॉग पे क्लिक कर देता हूँ एंड प्रोसेस कर देता हूँ।
ओके, कुछ मे बी एक प्रोडक्ट, ओके यहाँ पे मैं प्रोडक्ट यूनिट डालना भूल गया था, तो सेंटीमीटर में करते हैं। तो आप इसको एक बार देख लीजिएगा, क्रॉस चेक कर लीजिएगा, सारी चीज़ें मैंडेटरी, जिसके ऊपर ये स्टार लगा हुआ है ये मैंडेटरी होता है, तो ये मैंडेटरी फील्ड होते हैं, ये आपको भरना ज़रूरी होता है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर दोबारा से कर देता हूँ, प्रोसेस कर देता हूँ एंड ये लोडिंग हो गया एंड कैटलॉग सबमिट हो गया। तो जैसे कि आप देख रहे हो ये रहा मेरा वाइपर, ये अपलोडेड है, फाइल आईडी यहाँ पे दे दिया इन्होंने, 4 अगस्त को मैंने ये अपलोड किया है एंड इन प्रोसेस। ये आपको लाइव होने में 24 आवर्स लेता है, तो आप 24 आवर्स इसका वेट कर दीजिएगा, तभी ये आपका लाइव हो जाएगा। आप अगर इसमें कोई गलत होगा, कोई मिसिंग होगा तो ये एरर दे देगा, जैसे कि क्यूसी फेल्ड यहाँ पे दिखा देता है। किसी चीज़ में एरर होता है तो यहाँ पे क्यूसी फेल्ड दिखाएगा, अदरवाइज ये पास हो जाएगा, ठीक है। तो गाइस ये थी एक वीडियो, नेक्स्ट वीडियो मेरे साथ देखिएगा जरूर, मैं आप दूसरी वीडियो बनाने वाला हूँ। ये मैं बनाऊंगा कैटलॉग बल्क में कैसे अपलोड करते हैं। अगर आपके पास काफ़ी सारे प्रोडक्ट हैं तो आप उसको बल्क में कैसे अपलोड करेंगे वो मैं आपको बताऊंगा, वो पूरी एक्सेल शीट पर होती है, वो मैं ब-, मैं आपको बताऊंगा। तो गाइस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, BEL ICON को प्रेस कर लीजिएगा एंड मेरे इंस्टाग्राम को फॉलो करिएगा। वहाँ पे मेरे को अगर आप मैसेज करते हो तो मैं आपको डेफिनेटली वहाँ पे आंसर करूँगा। किसी भी प्रोडक्ट एंड किसी भी चीज़ के लिए रिलेटेड आप मेरे से कांटेक्ट कर सकते हो एंड ईमेल आईडी डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, you can mail me. And so चलते हैं guys, thank you for watching.